प्यारे बच्चों, आज हम पाच्चुमी कंच्छा के गडित का सापना चप्टर पढ़ेगे, जिसका नाम है मापन अचन continuar है, तो इसमें हम दो भाग बनाए हैं, तो आज हम इस वीडियों में पहला भाग पढ़ेगे, जिसमें दॅदा मापन के बारेवे में चर्चा करेंगे, फीर बिमिन के बारेवें जाने के काा राजु क्या होता है dai इसके बारे में जाने के लिए अधिए अधिम मापन बारे में पढ़ेंगे मापन का उर्थ होता है मापना कि मापने के हम तरव अपनाते हैं जिसीCA lang के कि इसी बस्तु का भार मापकर या कोई द्रव या तरव पदात का आईकन या धारिता मापकर है न बच्चों इसलिए मापन के चार खंड करते हैं इसमें पर्ला खंड है लबाई में दूसरा खंड है भार और तीसरा है है भाड़ का और चोखा है आएकन है ठीक है बच्चों है तो हम पहले यानि था लंबाई के बारे में पहले पढ़ चुके हैं तो आज हम इस वीडियो में था याई की भार के बारे में आप लोगों को पताएंगा होता क्या है अक्सर हम विद्विन बस्तों का भार की वजन पता करने के लिए दो चीजों की तुलना कर उनका अनुमान लगाते के आखिर कौन हल्का है कौन भारी है क्या कोई मराबर हो ठीक है बच्चों अब हम कुछ बस्तों का आनुमानकर भार परहा करतें ठीक है यह क्या है बच्चों यह कलम और यह क्या है बच्चों यह यह है कल तो इन दोनों में अब हम कूलना करते हैं को हलका है वह है इसे कि देखिए है ना इंट्रस्टिंग अब बताइए बच्चों इनमें से कौन हलका है और कौन भारी है बिल्कुल यह जो मार्कर है कलम की तुलना में भारी है और यह कलम की तुलना में हलकी है यह ना बच्चों आए अगला देखते हैं यह क्या है बच्चों यह है तमातर और यह निम्बू अब इसकी तुलना करते हैं बताएए इनमें कोन हलका है और कोन भारी है बिल्कुल यह तमातर जो है निम्बू की तुलना में भारी है और यह निम्बू हलकी है है ना बच्चो अच्छा बच्चो आप कभी दुका से चावल, डाल, सबजी, फलादी खरिदे हैं खरिदे ही होंगे या कभी किसी को खरिदे हुए देखे होंगे है ना यह देखे सबजी वाला अपना सबजी बेच रहा है ठीक है तो क्या इन्ही के मूँ से क्या अब ऐसा सुने हैं कि मुझे खुल को भी से थोरा सा कम सिंगालिस दीजिए या कभी ऐसा सुना है कि कदू से थोरा सा कम वो भी दीजिए या कदू के पराबर वो भी दीजिए ऐसा सुने हैं नहीं ना शाहा तक है कि हमें कुछ बस्तुमें कि मात्राना में चाईये आर को चीजो अधिक मत्राना चाहिए होती है आप कन आप च्छे मेंऑ år में net कि मिर्ची अधिक खरिपते हैं तो हम कम मात्रा में लेते हूं तो अखिए दुकांदार कम और ज्यादा मात्रा का भेडभाव या उसका उचित माव पता कैसे करता है तो एक्षोली दुकांदार जो है विहंतराजु का उप्योगकरता है ताराजु का उप्योग करता है ये टेखिए अपलों के सबने न देखेंगे आप रुगी एडिए समाइन सब्सक्राबर बिर्ली था न ये सौना अधिक वेचते हैं उसके प्रांशी कमग करशा देखांगे आप अब यह दिखे एक डीजिटल तॉल काटा इलप्रोनिक तॉल काटा इसमें क्या होता है इसमें कुछ सब्जी रखते हैं तो यहां उसका वजन डिस्प्ले कर देता है है ना वज्चों है तो माल दीजिए अगर हम कुछ सब्जियां लेते हैं करता है एक सब्जियां रख देता है और दूसरे तरफ बीजीर वाट रख देता है का जैसे माल देख सब्जिया लेते हैं तो दुकनड़ क्या करता है एक पलड़े में एक केजी का बाट रख दोस्तों पलड़े सब्जियां रखता है जितनी हमें सब्जियां जो रहती है ठीक है तो अब लोग तो लगता हो कि अफिर ये बाठ किया है ठीक है? आएए अब हम आपको बताते हैं कि बाठ किया होता है बाठ एक्च्यूली हम बोल चाल की फसा में जिसको बाठ घराब होते हैं है ना बच्चों यह देखिए कि यह दिश्क की यह देखिए यह सौ गराम यह दो सो गराम के वाट ऐसे ही यह दिखें फांसो घ्राम के यह एक केजी के हैं यह दिखें सारा यहां पर है कुछ दो किलो को भी पाट होते हैं और पांस किलो को भी होते हैं और दस केजी का भी वाट होता है अगर वालीज दो किलो अगर हमें अलु लेना है तो अखीर हमें सभी परकार के बाट होते हैं हमें माल लिजे सब्जी लेना है 300 ग्राम 12 किलो 400 ग्राम 750 ग्राम क्या सल्भी को बाठ हमारे पस्मोजुद होते हैं क्या नहीं ना तो आखिर दुकान दुस्ता करता क्या है मांगी जिया अगर कोई एक किलो 250 ग्राम वो भी खरीते हैं पहले एक केजी का बाठ रखता है पहले में और दुसरी बार एक केजी के साथ 100 ग्राम के दुबाट लगता है और 50 ग्राम के एक बाठ तो पुल कितने होते हैं केजी का चिनर खंअ कि चीलो ग्राम वह और पहले आप जोड़ और वाकिन पहले जोड़ 12nap यानि कि फुल हमें 250 ग्राम का सब्जी मिल जाता है एक किलो 250 ग्राम का सब्जी करना है तो तो कंदर क्या करता है अगर हमें एक केजी के बदले एक किलो बाट के बदले अगर एक किलो बाट के बदले हमें 250 ग्राम के बाट कर सब्जी देता है तो क्या यह गलत है क्या अगर हमें एक केजी बाट के बदले दो पासो ग्राम के बाट रख देता है तो यह गलत नहीं है क्यों क्योंकि हम जाते हैं कि एक केजी बराबर एक हजार ग्राम मता है थे ना बच्चों और यह दिखे बाट में एक पासो का बाट एक पासो ग्राट कुल कितने हो च्वेशत है कुल एक हजार बाट हो चिया कि यह गलत नहीं रहें ऐक केजंआ के के बराबर है यह बाट के बराबर दो पासो ग्राम के बाट हो सकते हैं ठीक है बिखे लाचू यह देर्ण है एक हजार ग्राम हो गए ठीक है तो इसी परकाद अगर कोई पुछे कि 500 ग्राम के दो बाट हुए एक केजी पर ताकि 200 ग्राम के बाट एक केजी पर कितने होगे कैंजी कितना तो बाट होगे 200 ग्राम के है ठीक है तो एक केजी पर आगर 200 ग्राम के इतने बाट एक दो तीन जा तो इसमें हम क्या सिखें बच्चो करहें कि आ कि कीजि बड़ाबर Wilson की और सब्सक्राइब कbell vrij elegant सिरे अन्यवाद皆さん को और सब्सक्राइब कि रखें क्योंसित पहला है एक क्या मीज़ी आप इसनि फॉम्ですか तो मुँए भार के मात्मन के इकाई है ठीक है और यह जो केजी हूण वह भार के बढ़ीकाई है और यह ग्राम जो है उलों ळाम प केज कि ग्राम और कि याला होे है拜拜 और भी काईयां है तो अप्तापन में अतावगा इसा बिल्कुल केजी और ग्राम के अलावे पूछ और भी काईयां है तो आएए अब हम भाग दो में इस इकाईयों के बारे में पढ़ेंगे और साथ ही साथ भाग दो यांकी अगले वीडियों में हम भार के मापन के योग और घटाव के बारे में भी सिखेंगे ठीक है बच्चों अच्छा बच्चों आप कभी दुका से चावल डाल सबजी फलादी खरिदे हैं खरिदे ही होंगे या कभी किसी को खरिदे हुए देखे होंगे है ना यह देखे सब्जी वाला अपना सब्जी बेच रहा है ठीक है तो क्या इन्हीं के मूँ से क्या अब ऐसा सुने हैं कि मुझे भूल को भी से थोरा सक कम सिंग्ला मिस दीजिए या कभी ऐसा सुना है कि कर्दु से थोरा सक कम वो भी दीजिए या कर्दु के पराबर वो भी दीजिए ऐसा सुने हैं नहीं ना क्यों क्योंकि हमें है है कि पुछ बस्तु में एडिक मात्रा में चाहिए अदी अगर हम खरिते हैं तो उसे हम ज्यादा मात्रा में खरिते हैं और यादी से मासला नमा धा की मिर्शी आधि खरिते हैं तो हम कम मात्रा में लेते हैं तो अखिये दुकांदार कम और ज्यादा मात्रा का भेर भाव या उसका उचित माव पता कैसे करता है तो एक्षोली दुकांदार जो है विल्यिन का उपयोग करता यह देखिए आप लोके समने यह दिखिये ताराजू है ना देखे हो थी तो यह दिखे वाले सब्जाबिनी रखते हैं ये स्वना है वेष्ट थे उसके सधोन सभी जाए क्या विए और है पीजिटल टॉल काटा एक वा लिपाल यह पल गाए है inja i.b पजर डिस्प्ले कर देता है ना वज्चों तो माल लिजिये अगर हम कुछ सब्जियां लेते हैं तो ताराजों को प्योग दुकांदर कैसे करता है एक करद कुछ सब्जियां रख देता है और दूसरे तरह 20 वाट रख देता है ठीक है है जाकर है हम सब्सक्राइब दोंपगेंस ख़्यां करता है है तो लगते हों आफ हूप क्या है है था आए जाक हम आपको बताते हैं हमाट क्या रहता है हम बोलोना कि घराब हम सचों बच्छों यह ना बच्छोर यह देखके हैं है ही का यह यहThese 100 ग्राम के BAT, ये 200 ग्राम के BAT ऐसे ही 500 ग्राम ये ये केजिये के ये हैं ये साल यहां पर ये रिख है क्रते हैं और 5kg की Bowl भी हमदह हैं और 10 केजिम कर भी BAT होता हुर है अगर है तो आखीर क्या हम हमें सभी परकार के बाट होते हैं हमें माल लिजे सब्जी लेना है 300 ग्राम 12 किलो 400 ग्राम 750 ग्राम क्या सर्वी का बाट हमारे पस्मोजुग होते हैं क्या नहीं न तो आखिर दुकांदा रुष्टा करता क्या है मांगी जिया अगर कोई एक किलो 250 ग्राम वो भी खरीते हैं क्या करता है बच्चों पहले एक केजी का बाट रखता है पहले में और दूसरी बाद एक केजी के साथ कि रराम के दो बाट रखता है और फचैस घ्राम के एक बाट तो उल कितने ऊंगे एक केजी का अधा कमेड़ के वलाया की पहले आपप्चेश और बाकि को ग्राम वला भच्चे एग ग्राम वला पिर दोस्टिधा धनी도 किलो के 20 में 250 मुझ्टा करणा C rim डविए उसे ही ळकुट करता है एक Michaels कर दोंदों में करता है 500 ग्रॉड़ा पीद करता है और 100 ग्षर का बाढ़ दुथ है Dan दीतीं नावरे तो इसे लिए यह सब्सक्राव और parental अट्थीवर करता है कि अगर दुकानदार हमें एक केजी के बदले एक किलो बाट के बदले कि अगर एक किलो बाट के बदले हमें दो पासो ग्राम के बाट दे रच कर सब्जी देता है कि यह गलत थी क्या अगर हमें एक केजी बाट के बदले नहीं है कि यह गलत नहीं है यह दिखे बाट में एक पासो गाबाट एक पासो गाफ कि यह गलत नहीं है एक केसी के बरावर एक बाट के बरावर दो पानसों गराम के बाट हो सकते हैं ठीक है बच्छों यह दिखी दो पानसों मिलके एक गजार गराम हो गए ठीक है तो इसी परकार अगर कोई पुछे एक केजी पर at the moment it ृंपी इतने बाइए इसके पुल 5 कोई पुरांग के कितने बाड़ होले एक केजी पर कीज ही तो इसमें हम क्या सिखे बच्चों कि एक केजी बराबर एक हजार ग्राम होता है सब्सक्राइज केजी बराब किए कैजी बराब है तो यह इस नहीं बश्तम नहीं है लिए के मांपण के काई्यान एक है तो आप हो और स्वस्त प्रस्त हों और कि या और में . किलो ग्राम केनल होगें और भी है हैं स्वस्त पांद में आता होगा इसा तिर्फ एजी और ग्राम के लागे उच्छ और दीकाई अउन ठीक है तो आए अब हम भाग दो में इस इकाई ओके पढ़ेंगे और साथ ही साथ भाग दो यांकी अगले वीडियों में हम भार के मापन के योग और घटाओ के बार में भी सिखेंगे दीके बच्चों और नहां? और लो